यूपी सरकार में क्याबिनेट वंत्री और पूर्फ क्रिकेटर चेतन चौहान की कोरोना ने जान ले लेकिन विधान सभा के मौनसून सत्र में समाजवाधी पार्टी के विधान परिशत सदस्य सुनील सिंग साजन ने जो बताया वो चौकाने वाला है दरसल सुनील सिंग साजन भी कोरोना पॉजिटिव थे और चेतन चौहान के बगल वाले बेट पर ही पीजी आई में इलाज करवा रहे थे लेकिन मैं जो देकर के आया हूँ 19 दिन पीजी आई में मैं वो सच्चाई आपको बताना चाहता हूँ सदन के माध्यम से उत्तर प्रदेश को बताना चाहता हूँ और सदन के माध्यम से अपने सभी मानियों को भी बताना चाहता हूँ कि कोई गलत फैमी में न रहे हम तो यह कहेंगे भगवान से प्राचना करेंगे कि किसी को कुरोना न हो हमारे ही बगल में अब हम लोगों के बीच नहीं है सरगी चेतन सिंग चौहान जी मैं 13 नमबर बेट पर था और वो 14 नमबर बेट पर था अगर नेता सदन सुनेंगे तो आप भी आश्चर रह जाएंगे मैं 11 जुलाई को दुपहर में एडमिट हुआ और मानी मंती जी 11 जुलाई की साम को 5 बजे एडमिट हुए और अब में जो कहने जा रहा हूँ वो दुर्भाग्य है हमारा भी मन्यों का भी और जो लोग अस्पताल में भरती हो रहे हैं उनका आज लोगों का वाड मानी जी आज लोगों का वाड जहां आज करोणा संक्रमित लोग होते हैं डाक्टरों की नर्सों की और वहां की टीम आती है तो गेट से ही पूशते हैं कि चेतन कौन है तो मानी मन्ती जी क्योंकि बहुत सरल थे उन्होंने हाथ ख़ड़ा किया टीम आती है उन्होंने गा चेतन आपको कब हुआ करोणा तो उन्होंने अपनी बात बताई तो फिर एक दूसरा स्टाप बोलता है चितन क्या करते हो तुम वो कुर्टा पैजामा में थे मैं तो 65 में था खेर तो मानी मंत्री जी ने कहा कि मैं केमरेट मंत्री हूँ तो एक स्टाप ने कहा कि कहा के तो उन्होंने कहा उत्तर प्रदेश सरकारी तो मैं सोच रहा था कि ये लोग कैसे इस बत्मी जी से बात कर सकते हैं लेकिन मुझे ये भरोसा हुआ कि जब मानी मंती जी ने कह दिया कि मैं उत्तर प्रदेश सरकार का कैबलेट मंत्री हूँ तब सायद वो चेतन जी कहेंगे या थोड़ा आधर करेंगे लेकिन ये सुनने के बाद भी जब PGI के स्टाप ने कहा कि चेतन तुमारे घर में और कौन कौन संक्रमित है तो मुझे गुसा भी आया, दुख भी हुआ और सरकार पे भी गुसा आया मतब सरकार का इतना भी दबाव नहीं है वाई कैबिनेट मंत्री के बाद कौन होता है मुख्य मंत्री तिसका मतब उत्तर प्रदेश में केवल योगी आधित नाजी का सम्मान होगा अगर सर्मा जी को करोना हो गया तो आपके साथ क्या बेवहार होगा आप सोच नहीं सकते हम नहीं चाहते हैं हम तो भगवान से प्राथना करेंगे कि आपको नहीं किसी को नहीं हो लेकिन उसके बाद मानिवर मुझे जब गुसा आया मैं अपना गुसा नहीं रोप पाया तो मैंने डाक्टर से कहा कि आप जानते हैं कौन है चलिए आप नहीं प्रभाव में आ रहा है कि ये योगी सरकार के कैबिनेट मंतरी है ये वो हैं जो देश के लिए क्रिकेट खेलते थे तो उस डाक्टर ने का अच्छा ये वो चेतन है और ये कहते हुए डाक्टर और स्टाफ पूरा चला गया वो दो दिन तक हमारे बगल में रहे मतरब कोई मतरब वो मैं ये कह सकता हूँ कि जिस घुटन में थे वो मानिस सर्माजी नहीं महसूस कर सकते और मुझे जो सब्द नहीं कहना चाहिए वो कुरोना से हमको आपको छोड़ के नहीं गए सरकार की आवेवस्था से हमको आपको छोड़ करके गए मतरब इतना गंभीर मामला और मानिवर मैं दूसरी बात बता रहा हूँ मैं उन्नीस आप समाप कर दोगा अब हमारा क्यों दर्द सुन लिए मैं उन्नीस दिन तक एड्मिर था 11 दिन हमारी फिर टेस्ट हुआ मैं फिर पाश्ट्यू आ गया फिर चार दिन बात टेस्ट हुआ फिर पाश्ट्यू आ गया हमारे मानि राश्टी अद्देक्स हमारे नेता मानि अट्लिस यादो जी ने फोन से हमसे कहा कि सरकार का सासना देश हो गया है कि तुम घर पर रहकर के ठीक हो सकते हो इस सरकार की बेवस्था पर भरोसा मत करो और जांच करा करके आप लिख करके देख आओ कि हमको इलाज नहीं कराना हम होम खॉरंटीन रहना चाहते हैं अब मैं वो बात बताने जा रहा हूं मानिवार आपको मैंने राश्टी अदेशी से अंडोध किया कि एक जांच और करा लेते हैं हो सकता है कि हम निगेटिव आजाए हमारी एक जांच होई जिसमें मैं पाश्टिव आया नर्स ने कहा कि आप पाश्टिव हैं जिसमें समय करना पड़ेगा लके सांच «पाश्टिव आया कि या नहीँ आप पाश्टिव आया हमारा सुर्य दूसरा टेस्ट हूं रह दूसरा टेस्ट हूँ जब साम को मैंने कहा कि हमारी रिपोर्ट को आई तो औरो कि आपका रेपर बदल गया था इसल्या trat 접्ण जब तीसरा टेस्ट हुआ तो सुबह हमने पूछा कि हमारी रिपोर्ट क्या है तो डाक्टरों ने कहा कि आपका सेंपल बदल गया है इसलिए आपका चौथा टेस्ट होगा हमारा चौथा टेस्ट हुआ चौथे टेस्ट में मानवर जानते क्या हुआ जब हमने रिपोर्ट पूछा तो उन्होंने कहा कि आपका फारम तो वहाँ चला गया था लेकिन सेंपल नहीं गया है तो हमने कहा पांचुआ कर लो हमारा पांचुआ टेस्ट हुआ पांचुआ टेस्ट हुआ और मैंने लिखित में दिया कि हमको PGI में इलाज नहीं कराना है हम घर में रहकर कि जो सरकार के निर्देश हैं उनको पालन करते हुए हम स्वस्थ हो जाएंगे मैं पहला पेसंट हूँ सरकार के निर्देश के बाद जो ये लिख करके आया कि मुझे नहीं इलाज कराना मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हम सभी डाक्टरों पर सवाल खड़ा कर रहे हैं डाक्टर भगवान की तरह दिखता हमको भी 19 दिन भगवान की तरह दिखा और हम भगवान की तरह मानते हैं जो बात सुनील सिंग साजन बता रहे हैं उससे तो यहीं लगता है कि यूपी में अस्पतालों की स्थिती बद से बत्तर और अगर क्याबिनेट मंत्री से इस तरीके से डॉक्टर और स्टाफ बात कर रहे हैं तो फिर आम आदमी को तो भगवान ही बचाएं लेकिन मैं जो दे करके आया हूं 19 दिन PGI में मैं वो सच्चाई आपको बताना चाहता हूं सदन के माध्यम से उत्तर प्रदेश को बताना चाहता हूं और सदन के माध्यम से अपने सभी मानियों को भी बताना चाहता हूं कि कोई गलत फैमी में न रहे हम तो ये कहेंगे भगवान से प्राचना करेंगे कि किसी को कुरोना ना हो हमारे ही बगल में अब हम लोगों के बीच नहीं है सरगी चेतन सिंग चौहान जी मैं 13 नमबर बेट पर था और वो 14 नमबर बेट पर थे अगर नेता सदन सुनेंगे तो आप भी आश्चर रह जाएंगे मैं 11 जुलाई को दुपहर में एडमिट हुआ और मानी मंती जी 11 जुलाई की साम को 5 बजे एडमिट हुए और अब में जो कहने जा रहा हूँ वो दुरभाग्य है हमारा भी मन्यों का भी और जो लोग अस्पताल में भरती हो रहे हैं उनका आठ लोगों का वार्ड जहां आठ कोरोना संक्रमित लोग होते हैं डाक्टरों की नर्सों की और वहां की टीम आती है तो गेट से ही पूछते हैं कि चेतन कौन है तो मानी मंती जी क्योंकि बहुत सरल थे उन्होंने हाथ खड़ा किया टीम आती है उन्होंने का चेतन आपको कब हुआ कोरोना